Happiness and prosperity, निरंतर खुशी और समृद्धि, बुनियादी मानव आकांक्षाओं पर एक नज़र। Continuous happiness and prosperity, a look at basic human aspirations. What is happiness? Happiness क्या है? Happiness is the state of mind when we feel harmony, synergy in all aspects of life, we feel happy. या खुशी, खुशी मन की स्थिति है जब हम जीवन के सभी पहलुओं में सामंजस्य महसूस करते हैं तो हमें खुशी महसूस होती है। इसी प्रकार यदि हमारी लाइफ में डिसहारमनी है या कंट्राडिक्शन है तो उससे क्या होता है, अनहैप्पीनेस आती है, Happiness नहीं आती। अब दूसरी टर्म है prosperity. prosperity को हम देखेंगे, what is prosperity? It is the feeling of having more physical facilities than required. यानी कि samridhi क्या है? samridhi मानव की आवश्यकताओं या भौतिक सुविधाओं की पूर्ति के उपरांत भी यदि संपन्न होने का एहसास है तो उसको samridhi कहते हैं। अब बात आती है कि हु वांट्स Happiness, Happiness की किसको आवश्यकता है, Happiness किसको चाहिए? तो इसका उत्तर है एवरीवन, हर व्यक्ति को खुशी चाहिए। दूसरा टर्म आता है prosperity. prosperity किसको चाहिए? तो यह भी हर व्यक्ति को चाहिए। और एक बात यह है कि क्या Happiness या prosperity हमें कभी-कभी चाहिए? क्या हम ये चाहते हैं कि कुछ समय हैप्पी रहें, कुछ समय अनहैप्पी रहें, या कुछ समय हमें prosperity मिले और कुछ समय ना मिले? तो ऐसा कोई नहीं चाहता। इट मीन्स क्या है कि Happiness और prosperity व्यक्ति को दोनों चीज़ें चाहिए। और दूसरी बात यह है कि दोनों चीज़ें निरंतरता में चाहिए, कंटिन्यूटी में चाहिए। इसका अर्थ यह हुआ कि मानव की जो बुनियादी आकांक्षाएं हैं वो खुशी और समृद्धि है, और खुशी और समृद्धि भी निरंतरता में है। Continuous happiness and prosperity are the basic human aspirations. तो ये तो हम ये समझ गए कि मानव की आकांक्षाएं क्या है, ये हमको मालूम है। लेकिन वर्तमान परिदृश्य क्या कहता है, प्रेजेंट सिनेरियो क्या है?
Happiness के बारे में अगर हम देखें, इस समय हम सभी स्तरों पर कई समस्याओं का सामना कर रहे हैं। सभी स्तरों से मतलब क्या है? व्यक्ति के स्तर पर, परिवार के स्तर पर, समाज के स्तर पर और प्रकृति के स्तर पर। व्यक्ति के स्तर पर अगर हम देखें तो क्या दिक्कतें हमारे सामने आ रही हैं? अवसाद, चिंता, आत्महत्या, तनाव, असुरक्षा, स्वास्थ्य समस्याएं, ये सब जो समस्याएं हैं ये व्यक्ति के स्तर पर हैं। या at the level of the individual, depression, anxiety, suicide, stress, insecurity, health problems, ये सभी व्यक्ति के स्तर पर समस्याएं हम लोग फेस कर रहे हैं। परिवार के स्तर पर क्या समस्याएं हैं? संयुक्त परिवारों का टूटना, तलाक, पीढ़ी मतभेद, दहेज हत्या, वृद्ध लोगों की उपेक्षा, इस प्रकार की और भी बहुत सारी समस्याएं हम परिवारों में देखते हैं। या at the level of family, breaking up of joint families, divorce, generation gap, dowry deaths, neglect of older people, ये सब तरह की समस्याएं हम देख रहे हैं। समाज के स्तर पर आतंकवाद, हिंसा, जातीय संघर्ष, भ्रष्टाचार, यौन अपराध, शोषण, राष्ट्रों के बीच में युद्ध, घातक हथियारों का प्रसार या अन्य बहुत सारी समस्याएं समाज के स्तर पर भी देखने को मिलती हैं। At the level of society, terrorism, violence, racial and ethnic struggle, corruption, sex crime, exploitation, wars between nations, proliferation of lethal weapons etcetera, या इससे भी ज़्यादा। अब प्रकृति के स्तर पर हम क्या फेस कर रहे हैं? ग्लोबल वार्मिंग, मौसम का असंतुलन, खनिज और ऊर्जा संसाधनों की कमी, वनों की कटाई, मिट्टी गुणवत्ता में गिरावट आदि। या global warming, weather imbalance, depletion of minerals and energy resources etcetera, बहुत सारी समस्याएं हम प्रकृति के स्तर पर भी देख रहे हैं। इसका मतलब यह है कि आज हम व्यक्ति के स्तर से लेकर प्रकृति के स्तर तक हर हर स्तर पर हम समस्याओं का सामना कर रहे हैं। अब समझने की बात यह है कि ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि हमें Happiness की सही समझ नहीं है, सही समझ की कमी है। अब सही समझ क्या है, Happiness क्या है? बेसिक Happiness है टू बी इन हारमोनी या to be in harmony and synergy. जब हम हारमोनी में रहते हैं, जब हम सामंजस्य में रहते हैं, तब हमको खुशी महसूस होती है। जब हम सामंजस्य में नहीं रहते, जब हम हारमोनी में नहीं रहते, तभी हम अनकंफर्टेबल फील करते हैं और हमको Happiness महसूस नहीं होती।
तो हारमोनी हमको स्थापित कैसे करनी है, हारमोनी हमको समझना कैसे है, ये सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ेगी। व्यक्ति के इस पर स्तर पर यदि हम Happiness की बात करें तो व्यक्ति हैप्पी कब रहेगा? सबसे पहले तो यह है कि वह अपने शरीर से हारमोनी में हो, उसका शरीर स्वस्थ हो। अगर शरीर स्वस्थ है, उसकी दिनचर्या नियमित है, उसकी फूड हैबिट्स अच्छी है जो उसके शरीर को अच्छा स्वास्थ्य दे, तो स्वस्थ शरीर में भी Happiness का वास होगा। लेकिन स्वास्थ्य के साथ साथ दूसरी चीज़ें भी हैं जो Happiness को तय करती हैं, जो खुशी को तय करती हैं। वो क्या है? वो हमारी इच्छाएं, हमारे विचार, हमारी भावनाएं, ये सब भी तय करती हैं कि हमें Happiness मिलेगी या नहीं मिलेगी। आप देखते हैं सफलता, सम्मान, विश्वास आदि सकारात्मक भावनाएं हमें खुशी देती है और दूसरी ओर असफलता, अविश्वास, अनादर आदि जो नकारात्मक भावनाएं हैं वो हमें हमेशा दुखी देती है। तो इसका मतलब यह है कि उन भावनाओं से यदि हमारी हारमोनी है तो हम हैप्पी फील करेंगे। अब बात ये आती है कि व्यक्ति के स्तर पर हम जब हारमोनी की बात कर रहे हैं या समाज के स्तर पर भी हम हारमोनी की बात कर रहे हैं, तो हारमोनी को सुनिश्चित कैसे किया जाएगा? इसके लिए सबसे पहला स्टेप है कि हम हारमोनी को समझ पाए, सामंजस्य को समझना। और दूसरा पॉइंट है सामंजस्य में रहना। जब हम हारमोनी को समझ जाएंगे उसके बाद ही हम सामंजस्य में रह पाएंगे। व्यक्ति के स्तर पर सामंजस्य को समझना क्या है? व्यक्ति के स्तर पर सबसे पहले यह समझना होगा कि मेरी प्राकृतिक स्वीकृति क्या है, मेरी नेचुरल एक्सेप्टेंस क्या है, मेरी जो इन्नेटनेस है वो क्या है, मेरे स्वाभाविक गुण क्या है। यदि उन चीज़ों का मुझे पता है तो तब क्या है, एक स्तर तक हम चीज़ों को समझ गए हैं। जब हमें पता है कि हमारी प्राकृतिक स्वीकृति क्या है तो अगली बात यह आती है कि मेरी इच्छाएं, विचार और अपेक्षाएं भी प्राकृतिक स्वीकृति के अनुसार ही होनी चाहिए। मान लिया किसी व्यक्ति की प्राकृतिक स्वीकृति स्पोर्ट्समैन बनने की है, इस तरह की उसके अंदर स्वाभाविक गुण है और उसकी इच्छाएं लिटरेचर की तरफ या किसी दूसरी तरफ जा रही हैं, दूसरी तरह की अपेक्षाएं वो अपने आप से पाल रहा है, तो उसमें क्या होगा, हारमोनी नहीं होगी।
तो इसलिए व्यक्ति की इच्छाएं, व्यक्ति के विचार, व्यक्ति की स्वयं से अपेक्षाएं यदि उसकी नेचुरल एक्सेप्टेंस के अनुसार है तो व्यक्तिगत लेवल पर वह हारमोनी में रह पाएगा। ये आपकी प्राकृतिक स्वीकृति के अनुरूप होना चाहिए। आप अपनी स्वाभाविक स्वीकृति नहीं बदल सकते। हर व्यक्ति की जो नेचुरल एक्सेप्टेंस है उसको हम खोज सकते हैं कि हमारी नेचुरल एक्सेप्टेंस क्या है, हमारे नेचुरल गुण क्या हैं, उसको हम खोज सकते हैं, उनको हम बदल नहीं सकते। और उनको खोजने के बाद में उसके अनुसार यदि हम अपनी इच्छाएं, अपने विचार और अपनी अपेक्षाएं रखते हैं तो हमें हारमोनी मिलेगी। यदि ये प्राकृतिक स्वीकृति के अनुरूप है तो हमारे अंदर किसी प्रकार का विरोधाभास नहीं होगा, जिससे हम व्यक्ति के स्तर पर सामंजस्य से रह सकेंगे। अब जब हमने सीख लिया कि व्यक्ति के स्तर पर हम सामंजस्य से कैसे रहेंगे, तो अब दूसरी चीज़ है कि सामंजस्य के साथ जीना, हमें औरों के साथ भी सामंजस्य के साथ जीना होगा। लिव इन द हारमोनी. अब हमें प्रत्येक स्तर पर सामंजस्य के साथ जीना है। इसके लिए हमें आत्म अन्वेषण के आधार पर यह जानना होगा कि हमारे विचार या व्यवहार सही है अथवा नहीं। कुछ चीज़ें अगर हमको लगती है नेचुरल एक्सेप्टेंस के बेस पर हमने मान लिया कि ये ठीक है, एक्सेप्ट कर रहे हैं, बट अगर सेल्फ एक्सप्लोरेशन के पैरामीटर के आधार पर जब हम उसको आंकते हैं और वो सही नहीं है, उसमें कहीं ना कहीं कोई कमी है, तो उससे भी हमें continuous happiness नहीं मिलेगी, कहीं ना कहीं विरोधाभास पैदा हो जाएगा। सेल्फ एक्सप्लोरेशन में हमने देखा है कि लोगों के साथ व्यवहार हमारा म्यूचुअल Happiness वाला होना चाहिए, प्रकृति के साथ व्यवहार हमारा या जो हम काम कर रहे हैं प्रकृति के साथ म्यूचुअल एनरिचमेंट वाला होना चाहिए। यदि हम कोई काम करते हैं और वो इन दो पैरामीटर्स पर पूरा नहीं उतरता तो इसका मतलब वह विचार या वह व्यवहार सही नहीं है। अब हमारे विचार कहाँ से आते हैं? हमारे विचार या हमारी आदतें हमेशा हमारी प्री कंडीशनिंग से आती हैं। हमारा पिछला जीवन कैसा रहा है, वहाँ से हमारे विचार विकसित होते हैं। तो हमें देखना है कि जो हमारे विचार विकसित हुए हैं उन विचारों को हम जब फुलफिल फुलफिल करते हैं तो उससे हमें क्या मिलता है? उससे हमें हारमोनी भी मिल सकती है और डिसहारमोनी भी मिल सकती है। कभी-कभी मान लिया किसी के मन में विचार इस तरह के हैं कि मुझे डोमिनेट करके रहना है, और डोमिनेट करके वो रह रहा है तो उसको खुशी मिलेगी, बट वो कब तक रहेगी? जब तक डोमिनेंस है। उसके बाद में वो खुशी खुशी नहीं रहेगी। दूसरा विचार आता है कोएग्जिस्टेंस का। यदि दूसरों के साथ कोऑपरेशन से कोई व्यक्ति रहता है तो उससे जो Happiness आती है वो कंटिन्यूस रहेगी, वो हमेशा रहेगी। तो ये हमें देखना होगा कि जो हमारे विचार हैं उनको हम पहले परख लें सेल्फ एक्सप्लोरेशन के बेस पर। यदि वो सेल्फ एक्सप्लोरेशन के आधार पर सही पाए जाते हैं तो उससे हारमोनी स्थापित होगी, उससे Happiness आएगी और वो Happiness कंटिन्यूस आएगी, वो कंटिन्यूटी में रहेगी, डिसकंटिन्यू नहीं रहेगी। तो इस प्रकार हम अपने साथ सामंजस्य के बाद में अन्य लोगों के साथ सामंजस्य में रहना सीख लेते हैं। अब अन्य लोगों में सबसे पहले क्या आता है? हमारा परिवार आता है। परिवार में क्या ज़रूरी है? रिश्ते, संबंध। और रिश्तों का आधार जो है भौतिक सुविधाएँ नहीं, शारीरिक सुविधाएँ नहीं, बल्कि रिश्तों की समझ होती है। एक रिश्ते में वास्तव में आश्वासन की भावना की आवश्यकता होती है जो हमें खुशी और उसकी निरंतरता देते हैं। तो यदि हम रिश्तों की भावनाएँ, रिश्तों की आवश्यकताओं को समझ पाते हैं और उनका पूरा करते हैं तो हमें Happiness मिलेगी और वो कंटिन्यूस रहेगी, क्योंकि हम दूसरों के साथ हारमोनी के साथ जी रहे हैं। परिवार के बाद सोसाइटी आती है, समाज आता है। समाज में भी यदि फियरलेस समाज है, यदि क्राइम फ्री समाज है, यदि पीसफुल समाज है, एक दूसरे के प्रति रेस्पेक्ट है, एक दूसरे के प्रति कोऑपरेशन है, एक दूसरे के प्रति टॉलरेंस है, तो ऐसे समाज में हमें हारमोनी मिलेगी, Happiness मिलेगी। इसलिए हमको इस तरह का व्यवहार करना चाहिए, इस तरह की प्रैक्टिसेस करनी चाहिए जो हम इन चीज़ों को स्थापित होने में मददगार साबित हो जाएं और तभी हम समाज के साथ हारमोनी में रह पाएंगे। और अगली स्टेज आती है नेचर की, प्रकृति। व्यक्ति का अस्तित्व अकेले नहीं है, व्यक्ति स्वयं है, उसके बाद उसका परिवार है, उसके बाद सोसाइटी है और उसके बाद प्रकृति है। और हमको हर स्तर पर कुछ ना कुछ लेना देना है, हमको हर स्तर पर हारमोनी बनानी है, हमको हर स्तर से कुछ ना कुछ आवश्यकता हमेशा पड़ती है। नेचर की यदि बात करें तो हम कोई भी पल ऐसा नहीं है जो नेचर के बगैर जी सकते हैं। हमारा अस्तित्व बगैर नेचर के संभव नहीं है। हम एक सांस भी लेते हैं तो हमें नेचर की आवश्यकता है, हम धूप भी चाहिए तो हमें नेचर की आवश्यकता है, हमें पानी चाहिए, भोजन चाहिए, हर चीज़ हमें नेचर से मिलती है।
हमें खुशी चाहिए, बहुत सारे ब्यूटीफुल सीन होते हैं जो हम नेचर के देखते हैं। तो इसलिए अगर नेचर बैलेंस में है, अगर नेचर की सारी चीज़ें एनरिच हैं, तो उससे हमें Happiness मिलेगी। यदि पोल्यूशन है, यदि नेचुरल रिसोर्सेज का डिप्लेशन हो गया है, बायोडाइवर्सिटी ख़त्म हो गई है, तो क्या होगा, हमको Happiness नहीं हो मिलेगी, हमको हमारी ज़रूरतें पूरी नहीं कर पाएंगे और हम डिसहारमनी में चले जाएंगे। इसलिए Happiness के लिए ज़रूरी है कि हम इस बात को समझ लें कि Happiness क्या है। सबसे पहली चीज़ यह है कि Happiness या खुशी मन की स्थिति है। वो कब आती है? जब हम हारमनी में रहना सीखें। हारमनी में रहना सीखने से पहले हमें देखना होगा हारमनी क्या है। जब हम हारमनी को समझ लेंगे तो हारमनी में रहना सीख लेंगे। जब हम हारमनी में रहना सीख लेंगे तो हम परिवार के सदस्यों के साथ भी, समाज के लोगों के साथ भी, प्रकृति के साथ भी और स्वयं के साथ भी हारमनी में रहेंगे और इसी के बाद हम Happiness फील कर सकते हैं और उसकी कंटिन्यूटी को फील कर सकते हैं।